Jammu kashmir की तस्वीर भी आपके सामने रखते हैं, जहां वैक्सीनेशन जारी है। 18 प्लस वैक्सीनेशन के लिए मिली एक लाख डोज यहां पर सामने आई है। दो दिनों में कुछ नए सेंटर्स भी वैक्सीनेशन के लिए बनेंगे। फिलहाल वैक्सीनेशन का काम जम्मू-कश्मीर में जारी है। 18 प्लस के लिए आपको बता दें कि एक लाख डोज यहां पर मिली हुई है और दो दिनों के अंदर बताया जा रहा है कि वैक्सीन का काम सुचारू रूप से चले, इसके लिए कुछ सेंटर्स भी यहां पर बनाए जाएंगे। देखिए जम्मू से हमारे सहयोगी शहनवाज खान की रिपोर्ट।
जम्मू कश्मीर में corona virus के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और सरकार जो है वो लगातार कोशिश कर रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीनेशन जो है वो जम्मू कश्मीर में यहाँ पर करवाया जाए। और एक मई से सरकार ने यहाँ पर जो 18 साल के ऊपर के लोग हैं उनका वैक्सीनेशन जो है वो भी यहाँ पर शुरू कर दिया था, लेकिन वैक्सीनेशन की थोड़ी किल्लत होने की वजह से ये जो वैक्सीनेशन प्रोसेस है ये चार सेंटर्स में यहाँ पर रोक दिया गया था। लेकिन अब इस तरह की खबरें हैं कि सरकार के पास नई वैक्सीन जो है वो यहाँ पर आ गई है और अगले एक से दो दिनों में यहाँ पर जो नई वैक्सीन है वो भी यहाँ पर लगना शुरू हो जाएगी और कई ऐसे सेंटर्स हैं जिनको यहाँ पर एक्टिवेट जो है वो यहाँ पर कर दिया जाएगा। फिलहाल आप देख सकते हैं कि ये सभी वो लोग हैं जिनका वैक्सीनेशन जो है वो यहाँ पर आज होना है और ये सभी लोग जो आप देख रहे हैं ये 18 साल के ऊपर के यहाँ पर लोग हैं जिनका यहाँ पर कोविन ऐप में उन्होंने अपने आप को यहाँ पर रजिस्टर करवाया है, जिसके बाद उनका वैक्सीनेशन जो है वो यहाँ पर आज हो रहा है। आप देख सकते हैं कि लगातार वैक्सीनेशन का प्रोसेस जो है वो यहाँ पर चल रहा है। यहाँ पर लगातार जो लोग हैं वो यहाँ पर पहुँच रहे हैं। ज़रूर यहाँ पर जो लोग हैं जो दूसरे वैक्सीनेशन सेंटर्स पर जाने वाले थे वो अब यहीं पर इन्हीं वैक्सीनेशन सेंटर पर पहुंच रहे हैं और इन्हें कहा जा रहा है कि जब उनके सेंटर्स का वैक्सीनेशन खुला खुलेगा तभी ये लोग जो हैं वो यहाँ पर जा सकेंगे। लेकिन फ़िलहाल आप देख सकते हैं कि कितनी बड़ी तादाद में जो 18 साल से ऊपर के लोग हैं वो यहाँ पर वैक्सीनेशन के लिए पहुँच रहे हैं। सबको ये मालूम है कि वैक्सीनेशन ही एक ऐसा ऑप्शन है जिसके बाद लोग जो हैं वो corona virus से यहाँ पर बच सकते हैं। ऐसे में लगातार इस तरह की खबरें हैं कि लगातार जो लोग हैं वो यहाँ पर अपने आप को कोविन ऐप में यहाँ पर रजिस्टर करते रहते हैं ताकि वो अपना स्लॉट जो है वो यहाँ पर बुक करा सकें। जम्मू कश्मीर में जो स्लॉट बुकिंग हो रही थी उसमें अभी फ़िलहाल एक हफ्ते की बुकिंग यहाँ पर पहले हो चुकी है और यही कारण है कि सरकार जल्द से जल्द यहाँ पर वैक्सीनेशन जो है वो लाना चाहती थी और अब वैक्सीनेशन जो है वो यहाँ पर पहुँच गई है। पहले यहाँ पर कोविन वैक्सीन जो है वो लगाई जा रही थी 18 साल के ऊपर के लोगों को, लेकिन अब सरकार एक बार फिर यहाँ पर।
जो कोविशील्ड वैक्सीन है उसको मंगवा रही है। अब सभी लोग जो भी 18 साल के ऊपर के लोग भी होंगे उन्हें भी जम्मू कश्मीर में यहाँ पर कोविशील्ड वैक्सीन जो है वो लगाई जाएगी। और फिलहाल सरकार के पास यहाँ पर एक लाख डोजेज जो हैं कोविशील्ड वैक्सीन के वो यहाँ पर पहुँच चुके हैं और अगले 102 दिनों में लगातार वैक्सीनेशन का जो काम है, जो 18 साल के ऊपर के लोग हैं वो यहाँ पर शुरू हो जाएगा। वीडियो जर्नलिस्ट इजाज अहमद के साथ शाहनवाज खान, News nation, जम्मू।